बॉस, जब पूरे इंडियन सिनेमा की हिस्ट्री की सबसे महंगी फिल्म का announcement आएगा तो शायद किसी ने सोचा नहीं था पब्लिक का ऐसा reaction पाएगा। ramayana द फिल्म, जिसको डायरेक्टर nitesh tiwari डायरेक्ट कर रहे हैं और स्टार कास्ट में ranbir kapoor versus rocking star yash, Sai Pallavi के लिए आपस में भिड़ रहे हैं। अभी तक तो ये फिल्म हम लोगों के सिर्फ दिमाग में चल रही थी, लेकिन फर्स्ट टाइम कोई ऑफिशियल अपडेट बाहर आया है, वो भी सीधा रिलीज डेट, जिसमें काफी लंबा इंतजार है। दिवाली 2026 माने ऑलमोस्ट दो साल बाद फिल्म का फर्स्ट पार्ट दर्शन देगा। उसके ठीक एक साल बाद अगली दिवाली पे भगवान राम पार्ट टू में अयोध्या वापस लौट आएंगे। अब मुद्दे की बात यह है कि जो पोस्टर टीम ने चुना है पब्लिक को ये इन्फॉर्मेशन देने के लिए, उसको थोड़ा मिक्स या फिर बोलूं अनएक्सपेक्टेड टाइप का फीडबैक मिल रहा है। सबसे भयानक तो है इसका मिलता जुलता कलर पैटर्न, वो भी इंडिया की सबसे मिसफिट फिल्म आदि पुरुष के साथ। इमोशनली बहुत हर्ट किया था इस फिल्म ने सबको। एंड यस, रॉकेट साइंस लगाने की जरूरत नहीं है, दोनों मूवीज का टॉपिक सेम है, कॉन्सेप्ट एक जैसा है, इसीलिए पोस्टर देखकर डर लगना नॉर्मल सी बात है। वैसे ramayana एक वीएफएक्स लोडेड फिल्म होगी, शायद इसीलिए आप पोस्टर पे जो ऊपर नाम पढ़ रहे हो वो दुनिया की सबसे बड़ी वीएफएक्स कंपनी के साथ कनेक्टेड है। और बॉलीवुड में वीएफएक्स माने ब्रह्मास्त्र, उससे भी काफी सारी सिमिलैरिटीज दिख रही हैं इस announcement वाले पोस्टर में, ढूंढने वाला तो ढूंढ ही लेगा। अब शायद इस बात से हर कोई एग्री करेगा कि जब आप इंडिया की सबसे बड़ी फिल्म बनाने जा रहे हो, वो भी इतनी बड़ी स्टार कास्ट के साथ, तो शायद उसका फर्स्ट इंप्रेशन बहुत अलग होना चाहिए। क्रिटिसाइज नहीं कर रही हूँ, बट ramayana एक ऐसा सिनेमा होना चाहिए जो सिर्फ बॉलीवुड नहीं हॉलीवुड माने इंटरनेशनल ऑडियंस को टारगेट करके दिखाए। सेम जैसा काम आरआरआर ने किया था अंग्रेजों के साथ, थिएटर्स में पागल होके नाच रहे थे लोग, वो तो फिक्शनल कहानी थी, ramayana तो अपनी हिस्ट्री होगी। वैसे एक डर लोगों के दिमाग में ये भी है कि ramayana इतनी बार देखी जा चुकी है कि वही कहानी बार-बार सुनने में एक्साइटमेंट कैसे फील हो पाएगा। इसका जवाब बहुत आसान है, जो एक्टर्स फिल्म में लिए गए हैं अगर उनका प्रेजेंटेशन नेक्स्ट लेवल पे जाता है, वीएफएक्स का बेहतरीन इस्तेमाल किया जाता है, तो कहानी पे ज्यादा ध्यान जाएगा ही नहीं। ramayana का थिएटर एक्सपीरियंस खुद में इतना बड़ा बन जाएगा कि आप एक्शन, इमोशन और स्पेशल इफेक्ट्स में खो जाओगे। लेकिन एक चीज है जिसको सुन के शायद ramayana के मेकर्स को थोड़ा सा झटका लग सकता है, क्योंकि आठ सौ करोड़ वाली फिल्म को चालीस करोड़ वाली फिल्म टक्कर कैसे दे सकती है। hanuman याद है, कोई भी पॉपुलर नाम नहीं था उस फिल्म में, डायरेक्टर को भी कोई नहीं जानता था नॉर्थ बेल्ट में, फिर भी तीन सौ करोड़ लगा दिए बॉक्स ऑफिस पे। अब उसका नेक्स्ट पार्ट अनाउंस हुआ है jai hanuman, जिसका फर्स्ट पोस्टर देखकर शायद दुनिया में एक भी इंसान ऐसा नहीं होगा जिसमें एक भी गलती ढूंढ पाएगा। पोस्टर ही ऐसा बनाया है कि फिल्म का हाइप ऑटोमेटिक बन जाएगा और शायद यकीन ना हो आपको, मैक्सिमम उस फिल्म का बजट सौ करोड़ से भी कम में निपट जाएगा। और सबसे बड़ा एडवांटेज उस फिल्म के पास पता है कौन सा है? कहानी। जो चीज ramayana को रिपीटेटिव बना रही है वो jai hanuman को फेल प्रूफ बनाती है। एक्चुअली prashanth varma हिस्ट्री नहीं दिखाने वाले, वो करंट टाइम में hanuman जी को वापस लेकर आएंगे जो आज इंसानों के बीच कैसे और कहाँ पे रहते हैं। शायद इसीलिए पोस्टर को ध्यान से देखोगे तो hanuman जी के हाथों में भगवान राम की जो मूर्ति है वो प्रेजेंट अयोध्या के रामलला से काफी मैच करती है। जिस बात को सुनकर ही आप शरीर पर रोंगटे महसूस कर रहे हो, उसका प्रेजेंटेशन अगर आठ सौ करोड़ वाला ना भी हुआ तब भी उसकी कहानी को देखने में अलग ही मजा आएगा।
शायद आपको पता ना हो, ये फिल्म PVCU माने prashanth varma सिनेमैटिक यूनिवर्स का पार्ट है, जिसमें 10 मूवीज और आएंगी, माने hanuman जी का कैरेक्टर आगे भी यूज होगा। और जब rishabh shetty जैसा एक्टर भगवान hanuman के अवतार में रिवील होगा, यकीन मानो कांतारा के एक्सपीरियंस से भी 100 टाइम्स पावरफुल होगा। ऐसे में टेंशन वाली बात तो है सर, 800 करोड़ वर्सेस 80 करोड़, फिर भी jai hanuman का फर्स्ट इंप्रेशन बहुत आगे निकल चुका है, 100 में से 100 लोगों को इम्प्रेस कर चुका है। बट ramayana ने अभी सिर्फ शुरुआत की है, फिल्म को आने में 2 साल बाकी हैं और जब रणबीर या फिर yash का फर्स्ट लुक बाहर आएगा पूरा इंडियन सिनेमा हिल जाएगा। इतना जल्दी जज मत करो, हेट करने का मौका मत ढूंढो, फीडबैक देना जरूरी है, लेकिन बॉयकॉट ramayana अभी से चलाना घटियापंती होगी, बिना लॉजिक वाली बात। वैसे साई पल्लवी, जिनको फिल्म की सबसे बड़ी ताकत माना जा रहा था, जो पब्लिक डिमांड पे आलिया भट्ट को रिप्लेस करके फिल्म का पार्ट बनाई गई थी, उनकी वजह से थोड़ी कंट्रोवर्सी हो गई है। इसीलिए ramayana के मेकर्स को सोच समझकर हर चीज प्लान करनी चाहिए। जैसा reaction पोस्टर को मिल रहा है वो रिपीट नहीं होना चाहिए, कम दिखाओ लेकिन सबसे हटके बनाओ। चलो आप बताओ कैसा लगा ये announcement वाला पोस्टर, ramayana फिल्म को लेकर कितना कॉन्फिडेंस फील कर रहे हो आप, अच्छा बुरा जो मन में हो लिख डालो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.